नगरपाली का के सामने से शराप की दुकान हटवाने के लिए नगरपाली का अध्यक्ष एवं भाजपा नेताओं ने धरना प्रदर्शन किया नगरपाली का अध्यक्ष ने चेतावनी देते हुए काया कि तेरा दिनों के अंदर ये शराप की दुकान हट जानी चाहिए ने तो जबरस्ती हटा दी जाएगी ये धरना प्रदर्शन परासिया में हुआ जहां नगरपाली का अध्यक्ष ने बताया कि जब से मैं नगरपाली का अध्यक्ष बना हूँ तब से मुझे बार-बार महिलाओं ने यहाँ पर शराब की दुकान होने की शिकायत की मैंने पर्शाशन को इन शिकायतों से अवगत कराया गया था लेकिन कोई कारवाई परशाशन की तरफ से नहीं हुई यदि अब 13 दिन के अंदर शराब दुकान यहां से नहीं हटायी गई तो उगर आंदोलन करके जब रस्ती दुकान को हटा दिया जाएगा. यदिकारी, कलेक्टर, महदे एवं इस्थानी प्रसासन को जन्वरी से अउकत करा दिया था कि यह दुकान यहां से किसी अन्य स्थान पर परिवर्तन होना चाहिए. आज नया सत्र प्रारम हुआ है, देखने में आया था कि इसमें कोई कारवाई नहीं हुई है, तो मेरे दुआरा आज यहां परिवर्तन करने की घरना किया जाएगा. उन्होंने मुझसे कुछ दिन का टाइम भागा है, तो मेरे दुआरा फिर यहां दरना की घरना किया जाएगा. या राजाय, लोकीटिव डाड, हम इस उमर में ऐसे रहेंगे क्या? फिल्कुल रहेंगे. अगर पापा जैसी सही प्लाइनिंग की तो. जैसे की? मेरे पापा ने इन्वेस्ट किया एलाइसी के जीवन अक्षे में जो दे रहा है इमीडियेट और गैरंटिड एन्यूटी एट रेगुलर इंट्रिवल्स जिंदिगी पर के लिए वाह पर हमें तो इस एज तक वेट करना पड़ेगा न भिलकुल ने हमने तो अभी इन्वेस्ट किया है एलाइसी के न्यू जीवन शांती में जो हमें देगा डिफर्ड अन्यूटी मतलब कुछ साल बात से रेगुलर इंकम आइसी एलाइसी एलाइसी के अन्यूटी प्लान्स दिद अन्यूटी आप्शिन्स और नियमित इंकम पाने में फ्लेक्सिबिलिटी भी एलाइसी हर पल आपके साथ वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए ज़रूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक बिशलेश हम करते हैं सट्टे का अन्वेशा